नमस्कार, आपको बता दें कि पल्सर 125 के नई carbon fibre Edition लॉन्च हो गई है 2023 के लिए। इस गाड़ी में क्या बदलाव हुआ है, क्या फीचर आपको देखने को मिलेगी, सारी बातें आपको बताएँगे। इस गाड़ी को दो कलर में लॉन्च किया गया है। पहले दोस्तों आप देख रहे हैं ब्लू वाली कलर और ये दूसरी आपको देखने को मिलती है रेड वाली कलर। और साथ ही इसमें आपको दो वेरियंट यहाँ पर देखने को मिलती है। पहली है सिंगल सीट जो की आप देख रहे हैं और यह है स्प्लिट सीट वाली मॉडल। गाड़ी को दोस्तों हम करेंगे Walkaround, जैसे कि आप चारों तरफ़ से देख रहे हैं ज्यादा कुछ दोस्तों हमें बदलाव यहाँ पर देखने को नहीं मिला है, केवल आपको नई ग्राफिक्स की अपडेट यहाँ पर हुई है। और ये अपडेट होने के बाद इसे हम जानेंगे Carbon Fibre के नाम से। पहले की तरह आपको देखने को मिलेगा पल्सर का थ्री लोगो, साथ ही दोस्तों आपको नई ग्राफिक्स यहाँ पर देखने को मिल रही है, ये वाली ग्राफिक्स। जो कलर का कॉम्बिनेशन आपको ब्लैक के साथ देखने को मिल रहा है दोस्तों, वही कलर आपको देखने को मिल जाती है इंजन कॉल पर। सामने आपको देखने को मिलेगी रियर प्रोफ़ाइल पर भी आपको देखने को मिल रही है। साथ ही दोस्तों आपको मिल जाती है सेम कलर के रिम स्ट्रिप्स भी। और दोस्तों यह स्प्लिट सीट वाली मॉडल जिसमें कि आपको स्प्लिट ग्रैब हैंडल भी ऑफ़र की जा रही है। सिंगल सीट की हम बात करें दोस्तों, वही कलर सेम ग्राफिक्स के डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगी और वही ग्राफिक्स के पैटर्न भी आपको दी जा रही है। लेकिन आपको दोस्तों यहाँ पर मिल रही है सिंगल सीट जैसे कि आप देख रहे हैं। और साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर जो है सिंपल वाले ग्रैब हैंडल देखने को मिल रही है और पीछे आपको 125 की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। पल्सर आपको मिलेगा थ्री में और वही आपको दोस्तों इंजन देखने को मिलता है डीटीएसआई वाला। गाड़ी के फ्रंट प्रोफ़ाइल की हम बात करेंगे दोस्तों, आपको मिल जाते हैं हेलोजन वाले हेडलाइट ही बल्ब वाले इंडिकेटर के साथ। सिंगल डिस्क ब्रेक आपको मिलेगा, फुल आपको चैन कवर इसमें देखने को मिलेगी। इसके रियल टेल लाइट की हम बात करेंगे, पहले की तरह ही आपको देखने को मिल रही है। साथ ही दोस्तों आपको मिल जाते हैं एनालॉग के साथ डिजिटल मीटर का कॉम्बिनेशन। यहाँ पर दोस्तों हम गाड़ी के ओवरऑल लुक की हम बात करेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं, इसे ही दोस्तों हम जानेंगे Carbon Fibre Edition के नाम से। दोनों कलर आपको कैसी लगी है ज़रूर से आप यहाँ पर comment करके बताइएगा। आइए जानते हैं इस गाड़ी की नई ऑन रोड कीमत क्या है। इस गाड़ी में आपको देखने को मिलेगा पहले की तरह एक सौ चौबीस पॉइंट चार यानी कि लगभग से एक सौ पच्चीस सीसी का फोर स्ट्रोक का टू वेल्व का डीटीएसआई इंजन फ्यूल इंजेक्शन के साथ। पावर आपको देगी ग्यारह पॉइंट आठ पीएस की टॉर्क जनरेट करेगी टेन पॉइंट एट न्यूटन मीटर की। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी आएगी। सामने आपको मिलते हैं टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, पीछे आपको मिलेंगे ट्विन गैस शॉक वाले। सामने केवल आपको अब डिस्क ब्रेक का ही ऑप्शन इसमें देखने को मिलेगा 240 mm के साथ। पीछे आपको मिलेंगे ड्रम ब्रेक। सामने आपको मिलेंगे अस्सी सौ सत्रह के ट्यूबलेस टायर, पीछे आपको मिलेंगे सौ नब्बे सत्रह के। इसकी लंबाई आपको देखने को मिलेगी दो हजार पचपन एम की, चौड़ाई है सात सौ पचपन एम की, ऊंचाई आपको देखने को मिलती है एक हजार साठ एम की। तेरह सौ बीस एम की आपको व्हील बेस देखने को मिल जाती है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलेगी वन सिक्सटी फाइव एम की और इसकी वेट है करीबन वन फोर्टी किलोग्राम। फ्यूल टैंक की क्षमता आपको मिल जाती है साढ़े ग्यारह लीटर की। इस वाली गाड़ी में आपको दो वेरिएंट ऑफ़र की जाती है, सिंगल सीट और स्प्लिट सीट। और दोनों ही में दोस्तों आपको सामने डिस्क ब्रेक मिलेगी, पीछे आपको मिलेगी ड्रम ब्रेक। सिंगल सीट की नई एक शोरूम कीमत है सत्तासी हजार आठ सौ। आरटीओ रोड टैक्स इंश्योरेंस के चार्ज को शामिल करने के बाद इसकी नई ऑन रोड कीमत है एक लाख तीन हजार रुपए से लेकर एक लाख छह हजार रुपए के अंदर ही। आप अगर रहते हैं दोस्तों यूपी के अलावा दूसरे भी राज्य में तो आपको लगभग से तीन से लेकर चार हजार रुपए तक का ही अंतर देखने को मिलेगा इस वाली ऑन रोड कीमत पर। तो अभी इसके हिसाब से अपनी बजट को बना सकते हैं गाड़ी लेने के लिए। स्प्लिट सीट की हम बात करेंगे, इसकी एक शोरूम कीमत है नब्बे हजार एक सौ, ऑन रोड कीमत है इसकी एक लाख छह हजार रुपए से लेकर एक लाख नौ हजार रुपए के अंदर ही। दोस्तों ये थी Pulsar one twenty five Carbon fibre को लेकर अपडेट। दो वेरिएंट है, दो कलर है। इस वीडियो को शेयर करिएगा, comment करिएगा जो भी आपके सवाल हो, और सब्सक्राइब दोस्तों जरूर करिएगा ऐसी ही जानकारी वाली वीडियोस कम समय में पाने के लिए। Thanks for watching, stay tune with Pawan.